इस साल मार्च में हुई बारिश ने पिछले दो साल का तोड़ा रिकॉर्ड। 2 अप्रैल से होगा मौसम साफ। नमस्कार, आप देख रहे हैं HIMCOM न्यूज और मैं आपके साथ Dimple Choudhury. मार्च में बारिश पिछले दो साल का रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। वहीं मार्च के अंतिम दिनों में भी बारिश तापमान गिरा सकती है। सोमवार को अधिकतम तापमान एक बार फिर गिरकर 30 डिग्री से नीचे 29 डिग्री पर निपट गया। मौसम विभाग के अनुसार आगे कुछ दिनों में आशंकित तौर पर बादल छाए रहेंगे। अधिकतम तापमान 31 डिग्री से न्यूनतम 16 डिग्री हो सकता है। इस बीच मार्च में हुई तेज बारिश की वजह से कुछ जगहों के किसानों पर काफी असर पड़ा, क्योंकि इस मौसम की इस बारिश से उनकी फसलें खराब हो गई और उनका कहना है पिछले दो साल कोविड से उन्हें भारी नुकसान सहना पड़ा। और इसी के साथ इस मार्च की शुरुआत में बढ़ती गर्मी में ये अचानक सर्द मौसम साथ ला सकता है कई बीमारियां। इसे हल्के में ना ले, शुरू में ही करवाए जांच। खांसी में डॉक्टर से पूछकर ही ले दवाई। दिल्ली के सबसे बड़े कोविड सेंटर के डायरेक्टर ने बताया कि अभी कोविड नियंत्रण में है, लेकिन जो लोग फीवर और खांसी से पीड़ित हैं उन्हें अपना ख्याल रखते हुए डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, चाहे संक्रमण कोरोना से हो या इन्फ्लुएंजा वायरस और चाहे कोई और वायरस। इसी की जांच समय पर जरूरी है ताकि संक्रमण की सही वजह पता चल सके और इलाज किया जा सके। ऐसे ही आगे की और खबरों के लिए बने रहे HIMCOM न्यूज के साथ। धन्यवाद।